Hi guys, welcome to current affairs funda. दोस्तों आप सभी को बता दूं कि IBPS क्लेरिकल के एडमिट कार्ड आउट हो चुके हैं और मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस बताना चाहूंगा। अगर आप पहली बार पेपर में अपियर कर रहे हैं कोविड-19 के दौरान तो आपके लिए ये गाइडलाइंस काफी जरूरी हैं और आप इनको ध्यानपूर्वक जरूर पढ़ें। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे कि जो आपका IBPS clerk वाला सेक्शन होगा उसमें ही आपको ये हिंदी और इंग्लिश दोनों में हैंडआउट दिया गया है और इस हैंडआउट में काफी सारी बातें लिखी गई हैं। मैं आपको समरी फॉर्मेट में वो सारी लाइन एक एक करके यहाँ पर बता देता हूँ। लेकिन सेशन को स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं कि IBPS clerk pre के लिए ये एक फ्री मॉक अवेलेबल है जो कि प्रैक्टिस मॉक के द्वारा दिया गया है और मैं चाहूंगा कि आप सभी इसमें अच्छा स्कोर करें, इस मॉक टेस्ट को बनाएं। ये आपके IBPS क्लेरिकल प्रीलिम्स के ऊपर बेस्ड है और पहली चीज ये फ्री है, इसके लिए आपको कोई पे करने की जरूरत नहीं है। लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप इस मॉक टेस्ट को एक बार जरूर बनाएं। अब हम आ जाते हैं अपने मेन सेशन के ऊपर। ये बेसिकली अगर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, ये लिखा है ना, click here to download information handout for online examination Hindi English. वैसे तो मैं आपको इंग्लिश का ओपन करके दिखाऊंगा, लेकिन मैं हर एक लाइन हिंदी में भी एक्सप्लेन करूंगा, तो चिंता की कोई यहाँ पर बात नहीं है। तो पहले मैं आपको बता दूं कि IBPS क्लरिकल 10 के लिए ये है। बेसिकली यहाँ पर इंफॉर्मेशन हैंडआउट में इन्होंने ये बताया है कि पेपर में किस तरीके के क्वेश्चन होते हैं, पैटर्न कैसा होता है और कोविड-19 की गाइडलाइंस आपकी यहाँ पर क्या है। तो ये जो पूरी बुकलेट है इसमें हर एक जरूरी इंस्ट्रक्शन लिखा हुआ है। मैं आपको बहुत समरी में बता दूं कि प्री का एग्जाम है, इंग्लिश, न्यूमेरिकल एबिलिटी, रीजनिंग, ये तीन सेक्शन होंगे। और दोस्तों यहाँ पर इंग्लिश को छोड़कर आपका जो न्यूमेरिकल एबिलिटी है और रीजनिंग है, ये दोनों ही सेक्शन आपके हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में आपको देखने को मिलेंगे, तो कोई चिंता की यहाँ पर बात नहीं है। ओके, यहाँ पर पैटर्न आपका रीजनल रूरल बैंक जैसा नहीं होगा, नॉर्मल पैटर्न होगा, क्योंकि जो आरआरबीज के एग्जाम होते हैं वहां पर जो रीजनल लैंग्वेज में पेपर को दिखाना जरूरी होता है, लेकिन ऐसा यहां पर कुछ भी नहीं होगा। ओके, आगे हम थोड़ा सा और बढ़े तो यहां पर इन्होंने लिखा है कि each candidate will have to secure a minimum score on each of the test as well as on the total to be considered to be shortlisted for the mains examination. मतलब सीधा सीधा दोस्तों यहां पर यही है कि हर एक कैंडिडेट को मिनिमम स्कोर करना है हर एक टेस्ट में। जैसे कि इंग्लिश का टेस्ट हुआ, न्यूमेरिकल एबिलिटी, रीजनिंग है, तो इसमें जैसे कि 30 आपको लिखा है ना कि नंबर ऑफ क्वेश्चन 30 है, यहाँ पर 35 35 है, तो आपको हर एक सेक्शन की कट ऑफ भी क्वालिफाई करनी पड़ेगी और टाइम आपको 20-20 मिनट का दिया जाएगा। ठीक है, सेपरेट टाइम होगा, 20 मिनट पूरे मिलेंगे जो कि इंग्लिश सेक्शन के लिए मिलेंगे, बाकी 20 आपको इसके लिए, इसके लिए। ठीक है, ऐसा नहीं कर सकते कि आप थोड़ा सा टाइम बचा लो लास्ट में उसको यूटिलाइज कर लो, नहीं होगा। एक पूरा सेक्शन एक बार में अटेम्प्ट करोगे और 20 मिनट ही उसके लिए यहां पर एलोकेट किए जा रहे हैं। ठीक है, अब मैं थोड़ा सा और आगे बढ़ता हूं, जो चीजें आपके लिए जरूरी है वो आप ध्यान रखें। निगेटिव मार्किंग बिल्कुल होगी, 1/4 निगेटिव मार्किंग दोस्तों आपकी होती है, तो इस चीज का ध्यान रखना। 1/4 मतलब कि 0.25 आपका गलत करने पर नंबर डिडक्ट यहां पर होगा। ठीक है, थोड़ा सा और आगे अगर हम बढ़ते हैं तो इसमें यहाँ पर सैंपल क्वेश्चन बताएं, इसका कोई भी मतलब नहीं है, केवल यहाँ पर इन्होंने बताया कि सैंपल क्वेश्चंस में जैसे इन्होंने कहा कि pick out the most appropriate word from amongst the word given below each sentence to complete it meaningfully। तो मतलब इस तरीके से इन्होंने कहा कि कौन सा शब्द यहाँ पर आएगा। Fill in the blanks type के क्वेश्चंस आपके होंगे, आपके एरर पार्ट भी होंगे, आपका क्लॉज टेस्ट भी होगा, आरसी होगा, रीडिंग कंप्रहेंशन। तो इस तरीके का पेपर इन्होंने थोड़ा सा आपको एक बेसिक आइडिया दिया है। सेम इन्होंने न्यूमेरिकल एबिलिटी में दिया है कि एक डीआई है, ठीक है, बाकी इसके अलावा और भी आपके क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर इन्होंने दो डीआई दिखा दिए हैं। रीजनिंग में आपके कुछ क्वेश्चंस होंगे, पजल्स वगैरह भी रहते हैं, ठीक है। तो ये आपका पूरा का पूरा फॉर्मेट रहता है। मैंने आपको बताया ना कि अगर आप पूरे पेपर को एग्जैक्टली व्यू करना चाहते हैं तो आप ये फ्री मॉक दोगे, आपको इससे पूरा आइडिया लग जाएगा कि हर एक सेक्शन में कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों मैं आपको ऑनलाइन एग्जामिनेशन पैटर्न की एक चीज़ यहाँ पर बताना चाहूँगा, काफ़ी लोग यहाँ पर मिस कर देते हैं। देखो ये आप अगर जब पेपर अटेम्प्ट करोगे तो आपके राइट साइड में इस तरीके से सारे क्वेश्चन आएंगे, 1 2 3 4, ठीक है, इस तरीके से आगे भी आते रहेंगे, ठीक है, हर एक लाइन में होंगे। अब यहाँ पर ये व्हाइट वाला क्या है जिसमें 1 लिखा है, देखो ध्यान में, you have not visited the question. सारे पहले स्टार्टिंग में व्हाइट व्हाइट रहेंगे। आपने क्वेश्चन जब आप विजिट करके आगे बढ़ जाओगे तो अगर आपने वहां पर आंसर नहीं किया तो वो वाला क्वेश्चन आपका रेड हो जाएगा जिसमें लिखा होगा you have not answered the question. इसका मतलब ये हुआ अगर रेड दिखा रहा है तो आपने उसका आंसर नहीं दिया है। 3 वाला क्या है कि आपने आंसर को मार्क कर दिया, मतलब वहां पर जो 4 ऑप्शन दिए होंगे उसमें आपने ऑप्शन सेलेक्ट करके फिर आपने नेक्स्ट का बटन दबाया है, ओके। इसके बाद फोर्थ वाले में क्या है कि you have not answered the question but you have mark the question for review. वहां पर एक ऑप्शन आएगा कि क्या आप इस क्वेश्चन को रिव्यू करना चाहते हैं। तो रिव्यू करने के लिए दोस्तों जैसे ही आप रिव्यू पे क्लिक कर देंगे, नीचे आपका ऑप्शन आएगा क्वेश्चन के नीचे, तो आपका ब्लू कलर से हो जाएगा वो वाला पार्टिकुलर क्वेश्चन, ठीक है। लेकिन आपने अभी तक आंसर नहीं दिया है, लेकिन आपने आंसर भी दे दिया है और आपने रिव्यू कर दिया है, तो ये इस तरीके से आ जाएगा कि ब्लू होगा और इसमें यहां पर ग्रीन कलर का छोटा सा डॉट बना होगा, ठीक है। तो ये पांचों आप समझ लेना, लेकिन मैं चाहूंगा कि आपके पास इतना टाइम नहीं होगा कि आप ये सब कर पाओ। आप डायरेक्टली क्वेश्चन देखना, अगर आपको सही आता है तो आप उसको मार्क करें और फिर आप नेक्स्ट करें। अगर आपको लग रहा है कि हाँ मेरे पास जो स्टार्टिंग के 20 मिनट बचे हुए हैं इसमें से दो ऑप्शन हैं, तो मुझे लग रहा है कि ये वाला मेरा फिट बैठ रहा है, तो आप उसको इस वाली तरीके से कर देना कि आपने आंसर कर दिया, मार्क फॉर रिव्यू कर दिया। जैसे ही आपका लास्ट का 1 मिनट बचेगा 20 मिनट में से, तो आप फटाफट उस क्वेश्चन पर आ जाना और उसको एक बार दोबारा से कैलकुलेट करके चेक कर सकते हैं। ये चीज वहां पर दोस्तों थोड़ी सी काम कर जाती है, ओके। अब यहाँ पर थोड़ा सा हम आगे और बढ़ते हैं। देखो यहाँ पर इन्होंने बताया कि कैसे नेक्स्ट करना है, बहुत ईजी होता है, वहां पर कोई दिक्कत नहीं आएगी, आप सिंपल फॉर्मेट में करते जाएंगे, सेव नेक्स्ट, ठीक है। कोशिश करना कि ऑप्शन अटेम्प्ट करो, click on save next to save your answer for the current question and then go to the next question, ठीक है। ये नेविगेटिंग में ध्यान रखना कि जब आप ऑप्शन सेलेक्ट कर लो आंसर का तो सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना, ठीक है। अब आ जाओ आगे, अगर आपने कोई क्वेश्चन गलत कर दिया है, मतलब नहीं आपको वो चूज करना है, नहीं आंसर देना है, तो क्लियर रिस्पॉन्स बटन पे क्लिक करोगे तो आपका पूरा क्लीन हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पर उन्होंने बता दी है। फिर आगे आ जाओ, पेपर आप फाइनल सबमिट भी करोगे, हर सेक्शन आपका हो जाएगा। तो लिखा है candidate will not be allowed to finally submit unless they have exhausted the actual test time of the examination। मतलब जब तक पूरा टाइम खत्म नहीं हो जाएगा तब तक आप फाइनल सबमिट नहीं कर पाओगे। और ये चीज़ दोस्तों इजी है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी, ठीक है। मतलब आपको प्रॉपर 20 मिनट पेशेंस रख के पूरे पेपर में बिताने ही बिताने होंगे, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं कि आपको क्या लेकर जाना है, क्या नहीं लेकर जाना है। अपने टाइम से पहले रिपोर्ट करें, ठीक है, ऑन टाइम पर, क्योंकि कॉल लेटर में सब टाइम प्रिंट है, वैसे आपके पास मैसेज भी ऑन से आ जाएगा एक, ठीक है। और प्रॉपर लिखा है the call letter should be brought with you to the examination venue along with your recent passport size photograph duly posted on it, ठीक है। तो आप ध्यान रखना कि जो आपने सेम फोटोग्राफ अपलोड किया है वही आप लेकर जाना, ठीक है, और अपने एडमिट कार्ड को लेकर जाना, ओके। फिर यहाँ पर दो तीन बातें और लिखी हैं कि किसी भी तरीके से कोई इंस्ट्रक्शन वगैरह आप वायलेट नहीं करोगे, अगर आप इंस्ट्रक्शन को तोड़ोगे तो आप डिस्क्वालीफाइड कर दिए जाओगे, ये चीज़ है यहाँ पर। कैलकुलेटर अलाउ नहीं है, कोई ऐसी वॉच मत ले जाना, ठीक है, ये सब बेसिक चीज़ें हैं। अब आगे आ जाओ, यहाँ पर लिखा है ना, ये ध्यान रखना कि please bring the call letter with your photograph affix there on a photocopy of a photo identity proof, ठीक है। आपको अपनी फोटो आईडी ले जानी है। अब फोटो आईडी में क्या क्या है यहाँ पर लिखा है, currently valid photo identity proof में भी PAN card, passport, permanent driving licence, voters card with photograph, bank की passbook with photograph, photo identity proof with photograph issued by a gazetted officer on official letter है, ठीक है। Photo identity proof issued by a pupils representative along with a photograph, ठीक है। अगर किसी के पास नहीं हो पाता है तो वो अपना जो पीपल्स रिप्रेजेंटेटिव होते हैं उनके द्वारा भी एक ऑफिशियल लेटर हेड पर भी ये आपका आईडी प्रूफ चल जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ पर बताया गया, लेकिन ध्यान रखना राशन कार्ड, ठीक है, और जो लर्निंग ड्राइवल डीएल है वो यहाँ पर एक्सेप्ट नहीं होगा वैलिड आईडी प्रूफ के तौर पर। दोस्तों इन्फॉर्मेशन छोटी है लेकिन जरूरी है, इसलिए मैं आप सभी को यहाँ पर बता रहा हूँ। अब आ जाओ बिल्कुल नीचे, यहाँ पर ध्यान रखना ये लिखा है सोशल डिस्टेंसिंग। देखो सोशल डिस्टेंसिंग में ज़्यादा घबराने की जरूरत नहीं है। 15 मिनट पहले आप कोशिश करें कि आप वहां पर रिपोर्ट कर पाएँ अपने सेंटर पर। मैं आपको दो तीन चीज़ें बता रहा हूँ। पहली चीज़ आप समझ लें कि एक वाटर बोतल, पानी की बोतल अपने साथ आप लेकर जाएं, वहां पर आपको पानी की बोतल शेयरिंग करना या फिर नहीं मिल पाएगा। दूसरी चीज़, एक मास्क आपको वियर करके जाना कंपलसरी है। नंबर तीसरा, जो दोस्तों ग्लव्स है, ठीक है, और जो आपका सैनिटाइजर 50 ml की बोतल है, ये आप ले जा सकते हैं, आपके पास है, बेहतर अपनी सेफ्टी के लिए, क्योंकि आप अपने हाथों को सैनिटाइज करेंगे, वहां पर टच किसी चीज़ को करते हैं तो कोविड-19 स्प्रेड ना हो, इस वजह से ये गाइडलाइन जारी की गई है। लेकिन ये आप लेकर जाएं, ओके। ग्लव्स ऑप्शनल है, नहीं भी ले जाएंगे, ग्लव्स के बगैर उतार कर लिख लो। आप पेपर अटेम्प्ट करना, माउस नहीं चला पा रहे हो ग्लव्स पहनकर, तो ग्लव्स उतार के रख लो। Gloves is not a compulsory, लेकिन मास्क पहनना सबसे जरूरी है, यही सबसे कंपलसरी है, ठीक है। हैंड सैनिटाइजर ले जाओ ना ले जाओ चल जाएगा काम, एक पेन ले जाओगे।
एग्जाम रिलेटेड डॉक्यूमेंट जो भी है, फोटोकॉपी, आपका एडमिट कार्ड, ये सारी चीज़ें आपको लेकर जानी है। ओके, अब यहाँ पर एक ध्यान रखना, यहाँ पर इन्होंने लिखा है कि अगर कोई पर्सन स्क्राइब ले रहा है, ठीक है, तो ध्यान दो, in case of scribe candidate scribe form duly filled scribe form आपको भरना है। कैंडिडेट should not share, अपनी चीज़ें आपको शेयर किसी के साथ नहीं करनी है। सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करके रखना है, यही बेसिक चीज़ें हैं। लिखा है if a candidate is availing services of a scribe, अगर कोई कैंडिडेट स्क्राइब को ले रहा है, then the scribe also should bring their own gloves, उसके खुद के ग्लव्स होने चाहिए। N95 mask उसका होना चाहिए। ऐसा N95 mask का रीजन क्या है, देखो मैं आपको बता दूं, जब दो पर्सन बहुत ही पास पास में बैठे, क्योंकि स्क्राइब है तो एक दूसरे का बंदा पेपर लिखेगा, एक उसको इंस्ट्रक्ट करेगा, तो ये दोनों बहुत ही क्लोज कांटेक्ट में होंगे, ठीक है। जब पर्सन कोई भी क्लोज कांटेक्ट में होगा तो दोस्तों वहां पर जो है ये आपको ICMR की गाइडलाइंस है कि पेपर वगैरह हो रहा है तो उसमें N95 mask पहनना जरूरी है, ठीक है। ये चीज़ आप यहाँ पर ध्यान रखना। ओके, लिखा है कि wearing a mask is compulsory, आप N95 लेकर जाएं तो आपको वहां पर कोई पंगा नहीं होगा। वैसे कुछ सेंटर्स ऐसे थे जहां पर स्क्राइब को विदाउट N95 mask के भी अलाउ कर दिया गया था, लेकिन मास्क होना कंपलसरी है, ठीक है, ये लिखा है। अब देखो यहाँ पर उन्होंने लिखा है कि both candidate and scribe will require to wearing N95 mask. अब देखो ये तो है कि कहीं पर सेंटर पर अलाउ कर दें विदाउट N95 के, लेकिन स्क्राइब प्लस दो पर्सन जो हो जाएंगे उन केस में N95 compulsory है, ये चीज है। Both candidate and scribe will require to be wearing N95, उनको पहनना है, ठीक है, ये चीज यहाँ पर बताई गई है, तो आप उन सब चीजों का पालन करें जो गाइडलाइंस आपको दी जा रही हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आ जाओ, आरोग्य सेतु ऐप इंस्टॉल आपके मोबाइल में है तो ठीक है। वैसे ये मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे सेंटर्स पर ये नहीं देखा गया, विदाउट इसी के काम हो गया। जो आपका एडमिट कार्ड है उसके पीछे का एक प्रिंट आउट है, आप उसको भी साथ लेकर जाएं। लिखा है कि स्टेटस दिखाओगे, ये सब बेसिक गाइडलाइन है। फिर एक चीज़ बता दूं कि अगर आप नहीं ले जा पा रहे हो फोन, स्मार्टफोन, आपके पास बेसिक फ़ोन है, तो इसमें लिखा है ना कि एक डिक्लेरेशन है is provided along with the call letter. Call letter के साथ एक डिक्लेरेशन दिया गया है, आप उसको लेकर जाएं, उसको भर देंगे, उससे आपका काम चल जाएगा। जरूरी नहीं कि आपको अपना smartphone with Aarogya Setu application लेकर जाना ही होगा, ठीक है। आप बेसिक फ़ोन ले जाएं, डिपॉजिट ना लेकर जाएं तब भी ठीक है, लेकिन आप उस फॉर्म को वहां पर भरेंगे जो कि डिक्लेरेशन फॉर्म होगा, और इसमें यही कहा जाएगा कि मैं कोविड-19 के टच में नहीं था, समथिंग इस तरीके से, और मैं बिल्कुल फिट हूँ, समथिंग, ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पर लिखनी पड़ेंगी, ठीक है। ये दोस्तों बाकी चीज़ें हैं। अब एक चीज़ यहाँ पर और है कि कुछ लोग पूछेंगे कि क्या सर फ़ोन अलाउ होगा? फ़ोन अलाउ नहीं होगा। पॉइंट नंबर 9 में बताया गया है कि आरोग्य सेतु डिस्प्ले करोगे गेट पर, इसके बाद में आपका फ़ोन स्विच ऑफ कर दिया जाएगा, फिर आपको फ़ोन डिपॉजिट कर देना है, ठीक है। अब जब आप बाहर निकलोगे तो आपको फ़ोन दे दिया जाएगा, ठीक है, ये चीज़ है यहाँ पर।
अब एक बात और कही गई है कि टेम्परेचर का विशेष ध्यान रखना। मैं आपको बता दूं कि इस समय नॉर्मल फ्लू भी चल रहा है, तो बहुत सारे लोगों को फीवर हो सकता है। तो आपको अगर फीवर आ रहा है तो आप जो भी कंसर्न आपका डॉक्टर हो उससे आप कंसल्ट करके एक पैरासीटामोल समथिंग जो भी जितने mg की आपको बताए तो आप लेकर जाएं। अगर आपको थोड़ी हरारत है तो पेपर में जाने से पहले आप आधे पौन घंटे पहले अगर गोली ले लोगे तो I hope आपको दोस्तों फीवर वहां पर नहीं होगा, ठीक है। तो क्योंकि नॉर्मल फ्लू है तो यहाँ पर लिखा है कि 99.14, ठीक है। अगर टेम्परेचर इससे ऊपर होगा या फिर कुछ और दिखाएगा तो उनको पेपर में एंट्री नहीं दी जाएगी, क्योंकि ये दोस्तों ICMR की गाइडलाइंस हैं। पेपर को कंडक्ट कराने के लिए उन्होंने हेल्थ मिनिस्ट्री ने ये गाइडलाइंस जारी की हैं, ओके। तो ये चीज़ आप ध्यान रखना। और इस बार कैंडिडेट का जो है फोटो कैप्चर से पूरा रजिस्ट्रेशन हो रहा है, तो वहां पर कोई टेंशन की बात नहीं होगी, okay. Photo captured will be match with the photo uploaded by you in the application, ठीक है। तो जो बंदे का एप्लीकेशन एडमिट कार्ड में फोटो होगा, जब फोटो कैप्चर किया जाएगा तो वही वैलिडेट यहाँ पर किया जा रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रख लें, ठीक है। सीट नंबर आपको वहीं पर दे दिया जाएगा और ये सारी चीज़ें आपकी होंगी जब आप जाओगे। हाँ, एक चीज़ और बता दूं कि रफ सीट से रिलेटेड काफ़ी लोगों के मन में डाउट होगा कि रफ सीट कितनी मिलेंगी। रफ सीट की कोई टेंशन नहीं है, अभी प्रीवियस जो भी एग्जाम हुए उसमें एनफ रफ सीट दोस्तों दी गई है, तो कोई चिंता की जरूरत नहीं है। रफ सीट आपको मिल जाएंगी। आपकी सीट पर आप जाओगे बैठे हुए तो वहां पर ऑलरेडी रफ सीट आपकी ऑलरेडी रफ सीट जो है वो वहां पर रखी मिलेंगी, ठीक है। और बाकी आपकी भर जाती है, आपको जरूरत होती है आप मांगोगे आपको रफ सीट मिल जाएगी, ठीक है। बहुत सारे सेंटर्स पर मिल गई, वैसे 2-2 4-4 रफ सीट दे रहे हैं, काफ़ी एनफ दे रहे हैं, उसमें पेपर आपका हो जाएगा, ठीक है। तो ये पूरे पेपर की एक जो है गाइडलाइंस है और मुझे लग रहा है कि हम सभी को इनको फॉलो करना चाहिए। और जो लोग पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, पहली बार इस चैनल पर आए हैं, सब्सक्राइब कर लें, और पहली बार एग्जाम दे रहे हैं तो उनके लिए मैं भी यही कहना चाहूँगा कि विश you good luck, आपका पेपर बहुत अच्छा हो। और जैसा मैंने बताया कि पूरे पेपर का प्रारूप अगर आपको देखना है तो आप इस तरीके का एक फ्री मॉक अवेलेबल है जो आप बना सकते हैं। ये प्रैक्टिस मॉक की ओर से दिया गया है और मुझे लग रहा है कि इससे आपको थोड़ा सा पता चल जाएगा कि क्या फ्लो चल रहा है और कैसा पेपर आपका हो सकता है। लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। अगर आपका अभी भी कोई बेसिक डाउट है तो आप बिंदास दोस्तों पूछ सकते हैं। और आगे मैं आप सभी के साथ दोबारा से फिर मिलूंगा। मेरा नाम है विकास और आगे हम लोग अगली वीडियो में फिर मिलेंगे। So thank you, have a good day to all of you once again. अपनी तैयारी जोरों शोरों से करें, डेली हम लोग वीडियोस बनाएंगे और आपके लिए जो भी पेपर होगा सॉल्व करेंगे और आपकी प्रिपरेशन की जर्नी में पूरी दिलो जान से हम आप सभी का साथ देंगे। दोस्तों अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। Have a good day to all of you once again.